Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC CGL का 24 सितंबर के 2nd Shift का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 24 सितंबर के 2nd Shift के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CGL exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि रुद्राज पाटिल का संबंध ये जो आपका किस खेल से है, तो देखिए रुद्राज पाटिल की बात कर ले तो ये जो आपका शूटिंग यानी निशानेबाजी खेल से संबंधित है, तो शूटिंग आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले रुद्राज पाटिल जो है ये चर्चा में कब आए थे, तो देखिए 2023 का जो आपका एशियन गेम्स हुआ था ना, जो कि आपका चीन के हांगझाऊ शहर में आयोजित किया गया था, और इसमें जो आपके 10 मीटर एयर राइफल टीम स्पर्धा में जो है ये भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक यानी गोल्ड मेडल जो है वो जीते थे, तब से जो ये आपके चर्चा में रहे थे। तो शूटिंग आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि मुगल बादशाह बाबर का वास्तविक नाम जो है वो पूछा गया था। तो देखिए अगर बाबर की बात कर ले तो ये जो आपका मुगल साम्राज्य का जो ये संस्थापक था और इसका जो वास्तविक नाम था ना ये आपका जहीरुद्दीन मोहम्मद था, तो जहीरुद्दीन मोहम्मद आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बाबर से एक एग्जाम में आपका प्रश्न पूछा जाता है कि ये जो आपका बाबर था ना ये आपका किस वंशज से था, तो देखिए बाबर की बात कर ले तो ये अपने पिता की ओर से जो है ये आपका तैमूर वंश का जो वो वंशज था। वहीं अगर अपनी माता की ओर से पूछा जाए तो देखिए ये जो आपका बाबर था ना ये अपनी माता की ओर से जो है ये चंगेज़ खान का जो वो वंशज था, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न और यहाँ से पूछा जाता है कि बाबर कितने वर्ष की आयु में जो है ये फरगना की गद्दी पर जो वो बैठा था, तो देखिए बाबर जो है ये आपका चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में जो है बारह वर्ष की आयु में जो है ये फरगना, जिसका वर्तमान में नाम उज्बेकिस्तान है, और यहाँ का जो ये शासक बना था, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि which festival is celebrated by Vaishnavas religion in Assam, यानी वैष्णव धर्म द्वारा जो है असम में कौन सा त्यौहार जो है वो मनाया जाता है। तो देखिए वैष्णव धर्म द्वारा असम में जो है ये आपका जो डोल यात्रा उत्सव है ना ये आपका पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और असम राज्य में जो है ये मनाया जाता है। और देखिए डोल यात्रा को ही जो है ये आपका डोल पूर्णिमा या फिर डोल उत्सव या फिर देउल के नाम से भी जो है इससे जाना जाता है। और देखिए डोल यात्रा जो है ये आपका एक हिंदू त्यौहार है जो भगवान कृष्ण और राधा के बीच के प्रेम को जो वो जश्न मनाता है। और ये जो आपका त्यौहार है ना ये आमतौर पर फागुन माह की पूर्णिमा के दिन जो है ये मनाया जाता है, यानी होली से एक दिन पहले जो है इस त्यौहार को जो वो मनाया जाता है, जो कि आपका वैष्णव धर्म के द्वारा जो वो मनाया जाता है। तो डोल यात्रा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 1912 ईस्वी में बिहार में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन है ना, ये कहाँ पर हुआ था? तो देखिए 1912 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो 27वां अधिवेशन है ना, ये आपका पटना के निकट बांकीपुर में जो ये आपका आयोजित किया गया था। तो बांकीपुर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और इसकी अध्यक्षता जो है ये किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए बांकीपुर अधिवेशन की जो अध्यक्षता है ना, ये आपके रघुनाथ नरसिंह मुधोलकर के द्वारा जो वो किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि the controller and auditor general of India यानी सीएजी जो है एस्टेब्लिश्ड बाय which article, यानी भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के नियुक्ति, शपथ और सेवाओं की शर्तों से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो देखिए सीएजी के नियुक्ति, शपथ और सेवाओं की शर्तों से संबंधित जो आपका अनुच्छेद है ना, ये आपका अनुच्छेद 148 है। तो अनुच्छेद 148 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले वर्तमान में भारत के सीएजी कौन है, तो देखिए 7 अगस्त 2020 से ही जो है गिरीश चंद्र मुर्मू जो है ये आपके भारत के वर्तमान में जो आपके सीएजी हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और सीएजी से संबंधित अगर अन्य अनुच्छेद की बात कर ले तो देखिए अन्य अनुच्छेद में अनुच्छेद एक सौ उनचास जो है ये आपके सीएजी के कर्तव्य और शक्तियों से संबंधित है। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि सीएजी से संबंधित कर्तव्यों और शक्तियों से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, तो ये आपका अनुच्छेद एक सौ उनचास है। इसके अलावा अगर अनुच्छेद 150 की बात कर ले तो देखिए अनुच्छेद 150 आपका कहता है कि संघ और राज्यों के खातों का विवरण राष्ट्रपति के अनुसार जो है ये आपके सीएजी की सलाह पर जो वो रखा जाएगा। ये जो आपका अनुच्छेद 150 में जो वो कहा गया है। वहीं अगर अनुच्छेद 151 की बात कर ले तो इसमें आपका कहा गया कि संघ के खातों से संबंधित सीएजी की रिपोर्ट जो है ये आपका राष्ट्रपति को जो वो सौंपा जाएगा, जो संसद के प्रत्येक सदन के पटल पर जो है इसे रखा जाएगा। इसके अलावा किसी राज्य के लेखाओं के संबंध में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षा की जो रिपोर्ट है ना, ये राज्य राज्य के राज्यपाल को जो वो प्रस्तुत की जाएगी और उन्हें राज्य के विधानमंडल के समक्ष जो वो रखा जाएगा। तो ये जो आपका बात जो है ना, ये आपका अनुच्छेद एक सौ इक्यावन में जो वो कहा गया है। इसके अलावा सीएजी से संबंधित अनुच्छेद उन्यासी भी है, जिसमें शुद्ध आय की जो गणना है ना, ये सीएजी द्वारा प्रमाणित जो वो किया जाता है और इसका जो प्रमाण पत्र है वो अंतिम जो है वो माना जाता है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि 1927 में मंदिर प्रवेश आंदोलन जो है ये किसने शुरू किया था? तो देखिए 1927 का मंदिर प्रवेश जो आंदोलन है ना, ये आपके भीमराव अंबेडकर के द्वारा जो वो शुरू किया गया था। और ये जो आपका आंदोलन था ना, ये आपके निचली जाति के लोगों को जो है मंदिर में प्रवेश की अनुमति देने के लिए जो है ये जो आपका आंदोलन जो वो किया गया था। तो भीमराव अंबेडकर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि उत्तर भारत में सबसे ज़्यादा जो ठंड है ना, ये किस महीने में जो वो पड़ता है?
तो देखिए मैं आपको बता दूं कि उत्तर भारत में सर्दियों के मौसम में जो है दिसंबर और जनवरी का जो महीना होता है ना, ये सबसे ठंडे महीने जो है वो माना जाता है। और इन महीनों में जो टेम्परेचर यानी तापमान जो है ना, ये कभी-कभी शून्य से भी नीचे जो है वो चला जाता है। इसके अलावा उत्तर भारत में सर्दी का मौसम जो है ये आमतौर पर नवंबर के मध्य से शुरू होकर जो है फरवरी के अंत तक जो है ये आपका रहता है। और इस दौरान जो औसत टेम्परेचर रहता है ना, वो आपका 22 डिग्री सेल्सियस से लेकर जो है 5 डिग्री सेल्सियस के बीच जो है वो आपका औसत तापमान जो है वो रहता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मेक इन इंडिया योजना जो है ये आपका किससे संबंधित है। तो देखिए मेक इन इंडिया योजना की बात कर ले तो ये जो आपका मैन्युफैक्चरिंग यानी आपका विनिर्माण से जो वो संबंधित है, तो मैन्युफैक्चरिंग आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर मेक इन इंडिया की योजना की बात कर ले तो ये जो आपका मेक इन इंडिया, इंडिया जो योजना है ना, ये भारत सरकार की एक योजना है और इस योजना को जो है ये आपका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है 2014 में जो इसे शुरू किया गया था। और इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है ना, ये घरेलू विनिर्माण क्षेत्र को जो वो बढ़ावा देना है और देश में निवेशों को भी जो वो बढ़ावा देना है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि तुलसीदास बोरकर आ, को जो है 2016 में जो है कौन सा अवार्ड से जो वो सम्मानित किया गया था। तो देखिए अगर तुलसीदास बोरकर की बात कर ले तो ये जो आपके हारमोनियम वादक वाद्य यंत्र से जो वो संबंधित है और इन्हें 2016 में जो है पद्मश्री अवार्ड से जो वो सम्मानित किया गया था। तो पद्मश्री आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि तुलसीदास बोरकर को जो है 2005 में जो है इन्हें संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से भी जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और अगर इनका वाद्ययंत्र पूछा जाए तो ये आपके हारमोनियम के जो है वो वादक थे, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि निम्न में से आपका कौन सा कथन जो वो गलत दिया गया है, जहाँ पे आपके फंडामेंटल राइट्स के जो है तीन आपके कथन जो है वो दिए गए थे, जिसमें पहला कथन आपका दिया गया था कि मौलिक अधिकार कानून द्वारा जो है वो सुरक्षित है, तो ये तो आपका फंडामेंटल राइट्स के बारे में सही कथन जो वो दिया गया है। दूसरा कथन आपका दिया गया था कि फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार जो है ये आपका अनुच्छेद 12 से 35 तक जो ये वर्णित है, तो ये भी आपका मौलिक अधिकार के बारे में जो वो सही दिया गया है। तीसरा जो कथन था ना कि मौलिक अधिकार की जो अवधारणा है ना ये ब्रिटेन के संविधान से जो वो लिया गया है, तो ये कथन जो आपका गलत दिया गया था, क्योंकि मौलिक अधिकार की जो अवधारणा है ना ये आपका ब्रिटेन नहीं यूएसए यानी अमेरिका के संविधान से जो वो लिया गया है। तो ये वाला ऑप्शन, ऑप्शन सी जो होगा ना वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि आपको गलत कथन जो वो बताना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which ocean surrounds South Antarctica यानी दक्षिण ध्रुव के चारों ओर जो है किस कौन सा महासागर जो वो फैला हुआ है। तो देखिए दक्षिण ध्रुव के चारों ओर जो है ये आपका साउथर्न ओशियन यानी दक्षिण महासागर जो है ये आपका फैला हुआ है और इसे कभी-कभी जो है आपका अंटार्कटिक महासागर भी जो वो कहा जाता है।
और ये जो महासागर है ना ये आपके अंटार्कटिका महाद्वीप को जो वो घेरता है और 60 डिग्री दक्षिण अक्षांश के नीचे जो है ये आपका स्थित है। तो दक्षिण महासागर यानी साउथर्न ओशियन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि what is the main reason for migration 2011 census, यानी 2011 की जनगणना के अनुसार प्रवास का जो है मुख्य कारण पूछा गया था। तो देखिए दो, सॉरी 2001 की जनगणना के अनुसार प्रवास का जो मुख्य कारण रहा था ना पुरुषों में अगर बात कर ले तो ये जो आपका एम्प्लॉयमेंट यानी रोजगार रहा था पुरुषों के लिए। और महिलाओं की बात कर ले तो देखिए 2001 की जनगणना में महिलाओं के लिए जो प्रवास का सबसे मुख्य कारण जो रहा था ना ये आपका मैरिज यानी विवाह रहा था। तो अगर पुरुष का पूछा गया था तो एम्प्लॉयमेंट आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर आपका स्त्री का पूछा गया था, फीमेल का पूछा गया था, तो फिर आपका मैरिज जो है वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि आपका जो एक पूछा गया था क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस ओडिसी नर्तक को जो है 2000 ईस्वी में पद्म विभूषण से जो वो सम्मानित किया गया था। तो देखिए 2000 ईस्वी में आपके जो ओडिसी नर्तक है ना केलुचरण महापात्रा, इन्हें जो है पद्म विभूषण से जो वो सम्मानित किया गया था। तो केलुचरण महापात्रा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा केलुचरण महापात्र के अन्य पुरस्कार की अगर मैं बात कर लूँ तो देखिए इन्हें 1972 में जो है पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। 1966 यानी 1966 में जो है इन्हें संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1981 में जो आपका कालिदास सम्मान दिया जाता है ना मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, इन्हें जो है 1981 में कालिदास सम्मान से जो है सम्मानित किया गया था। इसके अलावा इन्हें उन्नीस सौ नवासी में जो है पद्म भूषण पुरस्कार से भी जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न और यहाँ से पूछा जाता है कि सबसे कम उम्र में पद्म विभूषण प्राप्त करने वाली जो है भारतीय नर्तकी का नाम जो वो पूछा जाता है। तो देखिए सबसे कम आयु में पद्म विभूषण प्राप्त करने वाली जो आपकी पहली भारतीय नर्तकी है ना, ये आपका सोनल मानसिंह है। और सोनल मानसिंह का जो संबंध है ना ये आपका भरतनाट्यम और ओडिसी नृत्य से है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और सोनल मानसिंह को जो है ये आपका 2003 में जो है पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था और उन्नीस सौ बिरानवे में जो है इन्हें पद्म भूषण से जो वो सम्मानित किया गया था, जो कि आपका सबसे कम उम्र की जो है ये प्राप्त करता थी। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि Sankalp Gupta who is seen in the news recently is associated with which sport, यानी संकल्प गुप्ता जो हाल ही में आपके चर्चा में रहे थे, ये जो आपके किस खेल से जो वो संबंधित है। तो देखिए संकल्प गुप्ता की बात कर ले तो ये जो आपके भारत के एक इकहत्तरवें जो है ये आपके चेस के ग्रैंड मास्टर बने थे और ये जो आपके चेस यानी शतरंज खेल से जो वो संबंधित है। और किस राज्य से अगर पूछा जाए कि किस राज्य से है ये, तो ये आपके नागपुर जो है वो यानी महाराष्ट्र नागपुर से जो ये संबंधित है। तो शतरंज यानी चेस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि स्पाइरोगायरा से जो है संबंधित एक प्रश्न जो वो पूछा गया था। तो देखिए इसका प्रश्न एग्जैक्टली क्या पूछा गया था आप कमेंट करके बता दीजिएगा।
तो स्पाइरोगायरा की अगर बात कर ले तो देखिए ये जो आपका स्पाइरोगायरा है ना, ये आपका एक प्रकार का हरी शैवाल यानी ग्रीन एल्गी है। और ये जो आपका किस में होता है तो ये आपका आइसोगैमस यानी आइसोगैमस में होता है। और आइसोगैमस का मतलब क्या होता है कि इसमें आपके जो युग्मक यानी गैमेट जो होते हैं ना, ये आपके आकार और रूप में जो है ये आपके समान होते हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। यानी ये जो आपका स्पाइरोगायरा होता है ना, ये आपका आइसोगेमस होता है। और आइसोगेमस का मतलब ये होता है कि जो आपका युग्मक होता है ना, वो आकार और रूप में जो वो समान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि Puducherry chief minister who won in 2021 from which political party, यानी जो आपके पुडुचेरी को जो 2021 में जो आपके मुख्यमंत्री बने थे ना, जिनका नाम क्या था, तो एना इनका जो नाम था ना वो आपका एन रंगासामी था। एन रंगास्वामी जो आपके पुडुचेरी के जो आपके सात मई 2021 को प्रधान जो आपके मुख्यमंत्री बने थे, ये जो आपके किस पार्टी से जो वो संबंधित है। तो देखिए एन रंगासामी की बात कर ले तो ये आपके all India NR Congress party से जो है वो संबंधित है। तो all India NR Congress party आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहा था कि which state cattle preservation bill 2021 with international boundaries, यानी अगर बात करें तो देखिए इनमें से कौन सा राज्य जो है मवेशी संरक्षण अधिनियम 2021 के तहत जो है मवेशियों के परिवहन और खपत को जो वो नियंत्रित करता है। और ये जो आपका राज्य है ना, ये आपका बांग्लादेश और भूटान के साथ जो है सीमा भी जो वो साझा करता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका असम राज्य है ना, ये आपका मवेशी संरक्षण अधिनियम 2021 के तहत जो है ये आपके मवेशियों के परिवहन और खपत को जो वो नियंत्रित करता है। और ये जो आपका बांग्लादेश और भूटान के साथ जो है सीमा भी जो वो साझा करता है। तो असम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि what is the contribution of road transport in total passenger of transport in India, यानी भारत के कुल यात्री परिवहन में जो है सड़क परिवहन का योगदान जो है ये कितना होता है। तो देखिए भारत में कुल यात्री परिवहन में सड़क परिवहन का जो योगदान है ना, यानी कुल यात्री यातायात का लगभग 87% होता है। और माल यात, माल यातायात का जो करीब है ना, ये आपका 60% जो वो हिस्सा होता है। तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया गया था वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ क्वेश्चन आया था कि बुद्ध की शिक्षा में क्या शामिल नहीं है, तो ऑप्शन में आपका ब्रह्मचर्य जो वो दिया गया था। तो देखिए बुद्ध की शिक्षा में जो है ये आपका ब्रह्मचर्य जो वो शामिल नहीं है, तो ब्रह्मचर्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि turtles belongs to which class, यानी ये जो आपका कछुआ होता है ना, ये किस वर्ग का जो है ये आपका जानवर होता है। तो देखिए टर्टल्स यानी कछुआ जो है ना, ये आपका रेप्टिलिया वर्ग का जो है ये आपका जानवर होता है। तो रेप्टिलिया आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर बात कर ले, पूछा जाए कि टर्टल्स यानी कछुआ जो है ये आपके किस किंगडम से जो है ये संबंधित है, तो देखिए ये जो आपका एनिमिलिया किंगडम से जो वो संबंधित है। और फाइलम अगर पूछ लिया जाए तो ये आपका कोर्डाटा फाइलम से जो वो संबंधित है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि iron reacts with water gives which gas, यानी जब आयरन को पानी के साथ जब रिएक्ट कराया जाता है ना तो कौन सा गैस जो वो आपका निकलता है। तो देखिए जब आयरन को आपका पानी के साथ रिएक्ट कराया जाता है तो इसका जो प्रोडक्ट बनता है वो आपका क्या बनता है, तो वो आपका आयरन ऑक्साइड बनता है और इसमें जो आपका हाइड्रोजन गैस जो वो रिलीज हो जाता है, तो हाइड्रोजन गैस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना यानी पीएमएमवाई के तहत किन्हें 10 लाख रुपए तक का जो है लोन जो है वो दिया जाता है। तो देखिए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत जो है आपके जो नॉन कॉरपोरेट यानी गैर कॉरपोरेट, इसके अलावा नॉन फार्म माइक्रो यानी गैर कृषि क्षेत्र के और जो आपके लघु और सूक्ष्म उद्यम उद्यमी होते हैं ना, उन्हें जो है ये आपका 10 लाख रुपए तक का जो लोन है ना वो दिया जाता है। तो non corporate, non farm micro and small enterprise जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा माइक्रो का आपका जो है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का जो है फुल फॉर्म पूछा जाता है। तो देखिए मुद्रा का जो फुल फॉर्म होता है ना ये आपका micro units development and refinance agency होता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आपके जो है पीएमएमवाई योजना के तहत जो है आपके तीन प्रकार के लोन जो है वो दिए जाते हैं और वो तीन प्रकार के लोन कौन कौन से हैं। तो देखिए आपके जो शिशु शिशु के तहत जो है आपके पचास हज़ार रुपये तक का जो लोन है वो दिया जाता है। किशोर के तहत जो है आपको पचास हज़ार रुपये से लेकर जो है पाँच लाख रुपए तक का जो लोन है वो दिया जाता है। और तरुण वर्ग के तहत जो है आपके पाँच लाख रुपये से ज़्यादा और दस लाख रुपये तक जो आपको लोन जो है वो दिया जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.